राजनीति में कभी भी कुछ हो सकता है, इसके लिए तैयार रहना चाहिए। भारत के सबसे प्रभावशाली इस्लामिक मदरसों में से एक दारुल उलूम देवबंद का घर देवबंद भाजपा ने लगातार दूसरी बार जीता है। लेकिन ये कैसा हुआ? कौन सा करिश्मा काम कर गया? क्या इसके पीछे ओवैसी का हाथ है? नमस्कार, आदाब, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल MBSpeaks पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो मैं कह रही थी कि ओवैसी ने कैसे जिताया BJP को, वो भी देवबंद से, जहां मुस्लिम वोट सबसे ज्यादा हैं। चलिए इसे समझते हैं। BJP ने अपने सहयोगी अपना दल और निषाद पार्टी के साथ 273 सीटों पे जबरदस्त जीत हासिल की है और राजनीतिक रूप से महत्वपूर्ण उत्तर प्रदेश में सत्ता विरोधी लहर को पीछे छोड़ दिया और भगवा पार्टी ने दूसरे कार्यकाल के लिए जिन सीटों पर जीत हासिल की है उनमें से एक सीट ऐसी भी है जो आ, कहना चाहिए कि पॉलिटिकली जो साउंड लोग हैं, जो पॉलिटिकल एक्सपर्टीज कहे जाते हैं, उनके बीच आ, चर्चा का विषय बनी हुई है। भारत के सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट इस्लामिक मदरसों में से एक है दारुल उलूम देवबंद आ, का घर देवबंद। भाजपा ने लगातार वहां दूसरी बार अपनी जीत हासिल की है। सहारनपुर जिले में पड़ने वाला देवबंद शहर में 70% मुस्लिम आबादी है, लेकिन निर्वाचन क्षेत्र में 40% मुस्लिम मतदाता हैं। भारतीय जनता पार्टी के मौजूदा विधायक ब्रजेश सिंह ने समाजवादी पार्टी के अपने प्रतिद्वंदी कार्तिकेय राणा को सात हजार एक सौ चार वोटों से हराया है। तो आइए समझते हैं कि ये कैसे हुआ करिश्मा। आ, क्या इसमें ओवैसी ने, यानी कि जो ए I am I am के मुखिया है, उन्होंने BJP की मदद की है? हैदराबाद के सांसद ओवैसी की ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन पार्टी को अक्सर उनके विरोधियों द्वारा BJP का बी टीम, कांग्रेस की सी टीम के रूप में बता करके खारिज कर दिया जाता है। पार्टी ने अपना आक्रामक रूप अपनाया और यूपी चुनाव में भाग लिया। 100 उम्मीदवारों को मैदान में उतारा, लेकिन एक भी सीट जीत नहीं सकी। इसने आ, कहना चाहिए कि 0.43% वोट शेयर जो है अपना दर्ज किया है। असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ने जमीयत उलेमा हिंद के सचिव मौलाना महमूद मदनी के भतीजे उमर मदनी को चुनाव में उतारा था। देवबंद में इस पार्टी ने के जो उम्मीदवार हैं उमेर मदनी को साढ़े तीन हजार वोट मिले हैं, साढ़े तीन हजार वोट। BJP और सपा के उम्मीदवारों के बीच सात हजार मतों का अंतर था, मगर ओवैसी की पार्टी ने अपना उम्मीदवार नहीं उतारा होता तो ये संभव था कि उन तीन हजार वोटों में से सपा उम्मीदवार को जीतने में मदद की होती। वैसे 2017 के चुनाव में इस पार्टी ने इस सीट पे अपना उम्मीदवार नहीं उतारा था। अब एक बात और समझने वाली है, 2017 के परिणामों को दोहराते हुए BJP को जो भाजपा विरोधी वोटों के विभाजन से लाभ हुआ वो इस तरीके से हुआ। बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार चौधरी राजेंद्र सिंह और कांग्रेस उम्मीदवार राहत खलील को एक साथ तिरपन हजार से ज्यादा वोट मिले, जिसे सपा उम्मीदवार के राणा को फायदा हो सकता था। और इसके बाद 2017 में BJP के ब्रजेश सिंह ने करीब एक लाख वोट हासिल किए थे। इसका कारण था सपा और बसपा दोनों के मुस्लिम उम्मीदवारों के वोटों में बंटवारा। बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार माजिद अली को बहत्तर हजार आठ सौ चवालीस वोट मिले, जबकि सपा के माविया अली को पचपन हजार तीन सौ पिचासी वोट मिले थे। लेकिन मुस्लिम बहुल सीट पर एक गैर मुस्लिम बसपा उम्मीदवार का इस बार बावन हजार से अधिक वोट मिले हैं। ये दर्शाता है कि वोट धार्मिक आधार पर नहीं डाले गए थे। अगर ऐसा होता तो कांग्रेस प्रत्याशी राहत खलील को और वोट मिल सकते थे। तो इस तरीके से ओवैसी ने BJP को जिताने में एकदम परफेक्टली मदद की। मैंने शुरुआत में ही आपसे कहा था कि राजनीति में कुछ भी संभव हो सकता है और जो भी जीत हार होती है वो वोटर तय करते हैं। पार्टी में वोटर्स को समझना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, आपको ये कंटेंट कैसा लगा? क्या सचमुच आप मानते हैं कि ओवैसी ने BJP को देवबंद में हराया है? मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। आप अपनी राय मेरे कमेंट में कमेंट बॉक्स में ड्रॉप करें। फिलहाल इतना ही, फिर मिलती हूँ किसी और खबर के साथ, किसी और कहानी के साथ, किसी और किस्से के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।